क्वेश्चन 2015 का सवाल है। Question says a certain metallic surface is illuminated with monochromatic light of wavelength lambda. The stopping potential for photoelectric current in this, uh, uh, for this light is 3 V naught. If the same surface is illuminated with the light of wavelength 2 lambda, stopping potential is V naught. सवाल ये है कि the threshold wavelength for this surface, uh, for photoelectric effect is, और हमारे ऑप्शन है lambda by 4, lambda by 6, 6 lambda या फिर, uh, 4 लैम्डा। नाउ सिंपल सवाल है, यहाँ पे आइंस्टीन की बेसिक इक्वेशन से हम चालू करेंगे। सो, अपनी इक्वेशन ये कहती है कि kinetic energy maximum, uh, is equal to H C by lambda minus H C by lambda naught. ये आपकी इक्वेशन है। नाउ फर्स्ट केस में हमने जब, uh, अपनी, uh, इंसिडेंट लाइट दी है जिसकी फ्रीक्वेंसी लैम्डा है, सो लैम्डा, अच्छा का, यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी को हम लिखेंगे ई वी एस, इस फॉर्म में लिखेंगे बिकॉज यहाँ स्टॉपिंग पोटेंशियल अपने को दिया हुआ है। तो फर्स्ट केस में जब हमने लैम्डा की ला-, इंसिडेंट लाइट दी है तो ये आ जाएगा आपका, अ, फर्स्ट केस में है थ्री वी नॉट, दूसरे वाले केस में वी नॉट, ऑलराइट। तो इस केस में आएगा three E V naught will be equal to H C by lambda minus H C by lambda naught. Second case में जब आपने उसको लाइट दी है टू लैम्डा की इंसिडेंट, तो ये आपकी, अ, अ, ई वी नॉट, ये आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल के साथ काइनेटिक एनर्जी इतनी होएगी, अ, will be equal to H C by lambda minus H C by lambda naught. ये आपकी इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2 है। नाउ इस केस में ई वी नॉट की वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं तो आपकी ये वैल्यू बन जाएगी, अ, 3 times H C by lambda minus H C by lambda naught, uh, will be equal to, नहीं इस केस में सॉरी यहाँ 2 लैम्डा आएगा, ठीक है, ये आपका 2 लैम्डा बनेगा, ऑलराइट। तो ये, अ, will be equal to H C by lambda minus H C by lambda naught. Now, uh, H C की यहाँ पे एच सी दोनों साइड से उड़ जाएगा, सो ये जो वैल्यू बची ये बची आपकी थ्री बाय टू लैम्डा, इस लैम्डा को उधर ले आते हैं, minus, uh, one by lambda will be equal to, इसको उधर ले जाएं तो ये आपका बन जाएगा, हाँ, अ, ये बन जाएगा उधर, अ, three H C by H C तो उड़ गया है, three by lambda naught minus one by lambda naught. Alright, uh, left hand side आपका बचेगा one by two lambda will be equal to, ये बचेगा two by lambda naught, which implies आपका, अ, लैम्डा नॉट किधर लाते हैं, इसको उधर ले जाते हैं, so lambda naught will be equal to 4 lambda, ये आपकी, अ, वैल्यू हो जाएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी, अ, 4 lambda would be the right answer.